नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha Khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बीते दिनों भारत के कुछ हिस्सों में रामनवमी के दिन हुई हिंसा को लेकर विदेशों से भी प्रतिक्रिया आ रही है। खासकर इस्लामिक देश संगठन और मानवाधिकार संस्थाओं ने भारत को इस मामले में आड़े हाथों लिया है। इस्लामिक देश के कुछ पत्रकारों ने भी भारत के खिलाफ पाबंदी की मांग की है। भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान ने कहा है कि भारत में इस्लामोफोबिया से जुड़ी घटनाएं बढ़ रही हैं, इसे लेकर सरकार को कदम उठाना चाहिए। पाकिस्तान ने कहा है कि भारत में मुसलमानों पर हो रहे हमलों की घटनाओं में बढ़ोतरी से वो चिंतित है। इससे पहले इस्लामिक देशों के संगठन organisation of islamic cooperation ने भी इसे लेकर बयान जारी किया था और अपनी नाराजगी जताई थी। मानवाधिकार संगठन ह्यूमन राइट्स वॉच ने भी कहा है कि इस बार रामनवमी के मौके पर मुस्लिम बहुल इलाकों में शोभा यात्रा निकाली गई, जिनमें मुसलमान विरोधी नारे लगाए गए। इस कारण सांप्रदायिक हिंसा की घटनाएं हुई। oic के बयान पर भारत ने कड़ी आपत्ति जताई है और बयान जारी कर इसे उसके भारत विरोधी एजेंडा करार दिया है। मंत्रालय ने एक बयान जारी कर कहा है कि रामनवमी के मौके पर भारत के कम से कम आठ राज्यों में कट्टरपंथी संगठनों ने सार्वजनिक रैलियों की और मुसलमानों के खिलाफ हिंसा की घटनाएं सामने आई हैं। कई जगहों पर मस्जिदों और मुसलमानों के घरों पर हमले कर उन्हें नुकसान पहुंचाया गया है। अपने बयान में पाकिस्तान ने बिहार के नालंदा जिले की घटना का जिक्र किया है और लिखा है कि यहाँ एक मदरसे को जला दिया गया। पाकिस्तान ने कहा है कि इस आग में पवित्र कुरान शरीफ समेत पैंतालीस सौ किताबें जलकर खाक हो गईं। विदेश मंत्रालय ने अपने बयान में कहा है कि भारत में मुसलमानों के खिलाफ नफरत की और इस्लामोफोबिया की घटनाएं बढ़ रही हैं। मंत्रालय ने कहा है कि भारत की मौजूदा सरकार हिंदुत्व के एजेंडे पर चल रही है और राजनीति में इस्लाम विरोधी रुख अपना रही है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने भारत सरकार से गुजारिश की है कि वो सांप्रदायिक हिंसा फैलाने वालों और मुसलमानों को लेकर नफरत फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे। विदेश मंत्रालय का कहना है कि भारत को ये दिखाना होगा कि यहाँ रह रहे मुसलमानों की सुरक्षा देने के लिए इस्लामोफोबिया पर लगाम लगाने के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। भारत में शोभा यात्रा के नाम पर जिस तरह से हिंदी पट्टी में हिंदुओं को आक्रामक किया जा रहा है, इस पर अलग-अलग देश से प्रतिक्रिया आ रही है।